हुआ दोस्तों मैं ताविश रजीम ओनर और फॉंडर ऑफ इस्टार फोटो लैब डॉट इन स्वागत करता हम आप सभी का अपनी इस नहीं वीडियो में और दोस्तों अगर आप फोटोशॉप अपे इड्टिंग करते हैं अगर आपका फोटोशॉप से लेटेड थोड़ा भी काम होता है तो दोस्तों आप अपने हाथ पाउख को समेट लो और एक कोना पकड़के एरफोन लगाके बैठ जाओ यह वीडियो बहुत सा बरदस्त होने वाले आपक को देने वाला हूँ यह है इरर फ्री इरर फ्री का मतलब मैंने बहुत सारे क्लाइंट्स ने मुझसे पहले भी पूछा था मैं उनको बताया था कि इस तॉप्डर को वर्धन रंडिरंडी को यूज करने के लिए आपको इंटरनेट की बहुत ज़रूद पड़ती है और यह इस्टॉलेशन प्रॉसेस बहुत टाफ है इसका और यह लॉंचिंग में प्रॉब्लम करता है तो इस तरह की जो इसमें इरर्स आ रही थी यह इरर फ्री है क्यूंकि इसमें आपको अभी इंटरनेट की ज़रूद नहीं पड़ेगी अभी आपको इसमें इस्टॉलेशन के इसमें कोई भी एक्टिवेशन की डालने की दरूद पड़ेगी यह है इरर फ्री फोटोशॉप इंटरनेटी को में क्या बेस्ट फीचर्स है और टॉप की फीचर्स जो मैं उनको भी आपको भी बताऊंगा सिस्टम रिकॉर्मेंट बताऊंगा और टोडल डीटेल्स यह फीचर्स इत्युक्स तो दोस्तो किसी भी काम को करने के लिए हमें तीन कोश्र चैन्स की बहुताजराव सरुःदी होती है क्यूं कब और कैसे फोटोशॉप टोने डीटेल्स लाच के क्यों कशा आगर मैं एक डेसाइनर हूं अप इक डिसाइनर हैं आपने डिसाइन आ कर रहे हैं आपका Photoshop आप CS 4 पे कर रहे हो CS 6 पे कर रहे हो 2015 में कर रहे हो आप क्यों 2018 पर आओगे उसके लिए क्या रीजन है दोस्तों इसकी जो रीजन है बहुत जादा जेनुएन रीजन है क्योंकि अगर फोटोशॉप की बात करें तो वह इमेज प्रो के नाम से शुरू बार बार अपडेट हुआ Photoshop वर्जन 5.0, 7.0 फिर उसके बाद CS आया यानि कि CS का फुल फ़र्मिद क्रेटिव सूट क्रेटिव सूट भी आया उसमें वर्जन 2,3,4 इस तरह से बढ़ता गया फिर अभी CC लांच हुआ CC आया तो मार्केट में यानि क्रेटिव क्लाउड क्रेटिव क्लाउड में भी वर्जन्स आते गए तो फोटोशॉप जो है डॉबी कंपनी ये बार बार हर साल अपने आपको अपडेट करें क्यूंकि जो भी कुछ बनाया जाता है अगर हमने पहली बर कुछ बनाया होगा तो लतें बहर आति क्ला कमेह, करता हैं कि बदाऊटोचलंण बेसतों करते गए क्लाक कि प्तिव हमतलब सम आएंब शींदी करते हों आंज चेसे शह बडाए जाता था उसके अंदर अग्यावन दक्या और ख्या है जहां आपको दूसरी बात है कब कब का अभी सबसे बेस्ट मतलब ये कब का मेरा सेंज है है कि कब लेना है आप फॉट शोप पैस करेंगे चल जिए किमत किनी है ठीक है मैं cheap rate पे crack version software और बहुत सारे software जुगाड़ आपके लिए लाता हूं क्यूंकि आप photoshop के जो users है आप effort नहीं करते हैं पर आपको भी यूज करना आपको भी सीखना तो आपके लिए मैं जुगाड़ ले आया हूं तो दोस्तों मैं जो जिस प्राइस पे सेल कर रहा था मैं 500 रूपीज में कर दिया मतलब 90 परसेंट मैंने डिस्काउंट खुद कर दिया क्यूं क्यूंकि अभी COVID-19 है ठीक है दोस्त अभी हम लोग सब लोग घर पे बैठ चैजव और हम लोग अगर डिजयनर हैं आपके घर पे कोई भी डीजयनर यह डिज़ाइनिंग सीकना चाता ठीक है दोस्तों क्योंकि यह बहुत अच्छे के्रियर ऑप्शों भी बनके आ रहा नहीं क्योंकि अभी चितने चीत आप अपने आखों से देख रहे हैं वो सब कुछ एक डिजाइन ही है ठीक आप किसी शॉप पे जाते हैं आपके शॉप पे उसके दुकान पे जितना डबा रखा हुआ है पोस्टर लगे हुए सब एक डिजाइन ही तो है अगर आप अभी गूगल देखते हैं तो वो भी डीजाइन है आप जो भी देख रहे हुए उक मतलब हम लोग गैडरिंग वाला काम नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए अभी का जो टाइम है फोटोशाप को पर्चेस करने का और यूस करने का यह सबसे वन और दा बेस टाइम है तो इसलिए एक तो अभी हमारा सीखने का टाइम है दूसरा मैं अभी डिसकॉंट पर दे रहा हूँ पर दोस्तों सिर्फ 100 लकी कस्टमर्स को यह डिसकॉंट पर बिलेगा जो फर्स्ट रियक्ट करेंगे हमारे साथ उसके बाद में नहीं दूँगा इस प्राइस पर क्योंकि मैंने भी आपर लिमिटेट रख रहा है और यह चाहे एक दिन में खतम होज़े चाहे दो दिन में तो बाद आप मुझे इस गूगल पे पे क्यूर कोड इसकैन करके यह कॉंटक नंबर पर पेमिंट करके मुझे वाट्सअप शेयर करेंगे मैं आपको उसका पसवर्ट दो दूँगा आप उसको इंस्टॉल करेंगे और इतना इजी प्रोसेस में इस्टॉल होगा कि आप मतलब पास जो है अपडेट्स हैं जो मैं बताना चाहूंगा आपसे शेयर करना चाहता हूं कि क्यूंकि सिस्टम रिक्वार्मेंट होना जो है वो बहुत जरूरी है तो यह आपको बगल में एक पूरा चार्ट आ गया है इसमें आपको हाट डिस्क डिक्स्टॉप रिजॉलूशन प्रोसेसर और ऑप्रेडिंग सिस्टम रैम सब कुछ इस पर दीख रहा है इस्टार्ट पर आपको लेकिन मैं आपको मोटा माटी भाष्य में समझा दू कि आपका जो विंडोस है वो अपडेट होना चाहिए ऑप्रेडिंग सिस्टम और वो लेटेस्ट वर्जन होना चाहि है और वर्जन पर नहीं चलता है दूसरी चीज है रहम आपकी दो जी भी इन्होंने का है अगर चार आठ हो तो बेटर है और हाट डिस्क में स्पेस्टाप के रहे गई रहेगा और सिस्टम की जो गन्फिग्रेशन है वो थोड़ी लेटेस्ट होनी चाहिए बहुत जादा वाली वर्ट को नहीं समझते हैं वो सिंपल लोग है मेरे जैसे और आम भाषा में लोग बातचीत करते हैं तो उसमें जादा समझ में आता है क्योंकि हम लोग टेक्नलोजी से रिलेटेट मतलब ऐसे कॉलेश से नहीं आ रहे हैं हम लोग बस अपने भाषा में आम तौर पर चीज़ होती है उसमें लोग समझ लेते हैं तो हम्मारा मोटा माटी में यह हो गया तो सिस्टम कर पिकरशन हम समझ गया अब हम लोग बात करते हैं टॉप की जो पाच मतलब इसकी में पाच टॉप की फीचर्स इतने दोस्तों कि मैं बता रहूंगा तो इस दिन सब खतम हो जाए लेकिन यह कंप्रीट नहीं होगा क्योंकि इसमें अंदर करते जाओ करते जो बहुत है और अगर यह इस वीडियो पर मिरे लाइक अच्छे आते कमेंट मुझे आती है तो मैं इसके फोड़ोशॉप ट्रेशन बनाऊंगा पूरा एक टूल्स के बारे में सेपरेट वी तो दोस्तों जो भी है मैं बस आपके भरोसे ही चल रहा हूँ तो इसकी पहली फीचर में आपको बता दूँ ऑब्जेक्ट सेलेक्शन टूल यह इंट्डूइस किया है फोड़ोशॉप ने 2020 में ऑब्जेक्ट सेलेक्शन टूल यह क्या है दोस्तों अगर आप वी तक वीड टूल के इस्तेमाल करना होता है या बहुत सार जो से कटिंग करते हैं तो वह क्या होता है बहुत टाइंटेक्ए है एक फोड़ों काटने में अच्छे से बहुत टाइम लगता और एजेस जो होती है उसके घुर्दूरापन रह जाता वह भी आता है तो यह फोड़ोशॉप कि अगर मारे पूरी background एक particular color में है और अब लगो और काटना भी नहीं है वेसे background डिलीट करना है तो background eraser tool इसमें eraser वाले section में डाला गया है जो कि बहुत अच्छा है और और आम से वह किसी भी चीज़ को मतलब की पिछे से background से अपा दीता है तो टीसरा चीज है content यह जो चीज यह बिल्कुल बहुत अच्छी चीज है इसमें क्या होता है कि आप सपोस्ट करें एक इमेज में एक चैप की दस चीज है लेकिन उसे आठी दिखानी दो नहीं दिखानी तो अब हम क्या करते थे पहले के पैस टूल से या किसी दूसरे टूल से वहां पे कलर को उ सब्सक्राइब बहुत जबर्दस्त मिल्कुल ऐसा गायब होगा पता नहीं चलेगा और आपका बैक्राउंड डिलीट नहीं होगा तो यह कंटेंट अव्या टूल इसके लिए बहुत साथा जरूरी है उसके बाद दूसरा जो बहुत अच्छा फीचर लगा इसमें ट्रांस यह 2019 से भी जाद अपडेट हुआ है क्योंकि 2019 से बिफोर के जितने थे तो हम जो भी किसी चीज़ को ट्रांस्फॉर्म करते हैं मैं ट्रांस्फॉर्मेशन को आपको आसान वाश्रा में समझाता है कंट्रोल टी प्रेस करके हम जो किसी चीज़ को खेशते हैं कभी चोड़ी क लंबी तो क्या होता है कि शिफ्ट के साथ खीचने पड़ती है अल्ट शिफ्ट प्रेस करके करेंगे तो वह एकुरेट पोजिशन से बढ़ी होगी छोटी होगी लेकिन क्या होता है अगर हम गलती से किसी एक एज को पकड़ करके तो लंबी है शिप्ट हो जाती है ठीक है तो यह जो टांसफोर्मेशन है तो यह 19 में भी सॉल्व हो चुकी थी लेकिन उन्हों में क्या क्या था मतलब वह होता है ना एक आंख में सुर्मा एक आंख में काजल उस टैप वाला प्रोसेस हो गया था उनका क्यूंकि जब किसी फोटो को करते तो ठीक था लेकिन अगर हम किसी शेप जैसे मैंने एक फ्रेम बनाया है एक शेप है अब मैं उसको करूंगा तो उसमें उनका कहना था कि शिफ्ट प्रेस करना पड़ेगा आपको यह तो आप एक ही सोच लो या आपको ऐसे रखना है आप दो-दो बात तो कोई नहीं समझने वाला है तो यह जो इसमें बहुत आराम होने वाली है मतलब आप सोच लो कि अब डिजाइनिंग शीखने आये हो तो आपको इतना क्रॉपिंग पे और इसना री ट्रांस्वर्मिशन पे इतना ज्यादा दिमाग लगाने की माता पिची करने की ज़रूरत नहीं है आपको बस यह सब काम बहुत इजी हो हो गया बहुत जादे इसी हो गया अभी अगर हम इसमें एक्स्ट्रा बात करते तो जैसे की कलर हम किसी कभी भी हम कोई डिजाइन करने बाट से जब वाइट पिज लेके बैठते तो हमें कलर को बैक्राउंड पे लेने के लिए हम सोचते हैं कौन से कलर ले वो पुरारे जम और मिक्स ओर ग्रीट उसको मतलब फोटोशाप की वाश्या पर कहते हैं हमारे वाश्या पीले जो फैले कि फोटोशाप थे उसमें लिमिटेड आटड़ ग्रेडिया थे वह बहुत भूप थी गाटिया कलर जिसको कहते है घटिया आधा वह कलर तो उसमें ठीक है और अबभ क्योंकि color combination उन्हों ने करके रखा है Photoshop ने कर रखा है यह तो मैंने आपको इसकी 5-6 features बताई जो मुझे मतलब अभी के जितने कि कौन सा टूल भाय सब क्या काम करता है यह में नहीं पता है अब सबोज कि आप पता यह नहीं कि आपको प्याश छूड़ी से काटना र alguma मसे तो अभी टूल्स का güle सेक्शन उस में क्या होगा कि आपका मास सिर्फ उस टूल के उपर आपको रखाना है ठीक है और automatic उसकी वीडियो चलने लगेगी बतलब आपको ये टूल क्या काम करके देगा ये भी वो बताईनी है कि आपको बस सिर्फ वहां पर रखना है और आपका वो काम होना शुरू अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दिजिए अपने किसी जानने दोस्तों आपको वह रेड़ वाला बटन सब्सक्राइब धाबना और बेल आइकन पर क्लिक करना है दूसरी बात दोस्तों कि अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी और पूछना है और आपको कुछ नहीं चीज पर वीडियो चीए तो कमेंट सेक्शन है नीचे आप यहां तुरक्षी दरे खर पे रहें